देखिए, पहला जो इसका नियम है उसको सीख लीजिए कि ये कोई circle है, इसमें एक जीवा ए भी खींची गई है। इस जीवा के ऊपर हम जितने भी एंगल बनाएंगे, जैसे पहला एंगल ये है, ठीक है, पहला एंगल ये बना है और दूसरा एंगल बनाते हैं। एक एंगल ये सी पॉइंट पे बन रहा है और एक एंगल ये डी पॉइंट पे बन रहा है, ठीक है। तो इन दोनों एंगल की मेजरमेंट बराबर होगी, यानी कि अगर ये एक्स डिग्री का है तो ये भी एक्स डिग्री का ही होगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप कितने भी पॉइंट इस circle पे ले लीजिए, जैसे कि ये हो गया ई पॉइंट, ये हो गया एफ पॉइंट, ये हो गया जी पॉइंट, ठीक है। तो आप जब इसको ऐसे ज्वाइन कराएंगे तो ये जो एंगल बनेगा, ठीक है, ये एंगल यहाँ पर ये, ये एंगल और ये एंगल भी आपस में कैसे होंगे, बराबर होंगे, यानी कि इन चारों की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, एक्स डिग्री होगी, ठीक है। आप कितने भी पॉइंट यहाँ पर ले लीजिए, अगर वो एक ही कॉर्ड पर बने हैं, एक ही जीवा पर बने हैं, तो उनकी मेजरमेंट कैसी होगी, सेम होगी। क्यों? क्योंकि वो एक ही कॉर्ड पर बने हुए एंगल हैं, ठीक है। तो अब ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। ये क्या है, ये circle का रूल नंबर वन है, ठीक है। ठीक, अब ये क्वेश्चन भी कर लेंगे और हम ये भी जानेंगे कि ये जो रूल है ये आया कहाँ से। देखिए, जो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, जैसे ये दो ट्रायंगल हैं, ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है उसको हम ज़रा समझेंगे कि ट्रायंगल में अगर ये साइड आपस में बराबर हैं, ये साइड आपस में कैसी हैं, बराबर हैं, तो इनके जस्ट अपोजिट एंगल कैसे होते हैं, आपस में बराबर होते हैं। यही कॉन्सेप्ट यहाँ यूज होता है, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्या है कि यहाँ देखिए, ये एक एंगल है सी ए बी, इसका क्या नाम है, सी ए बी, और दूसरा आप कोई सा भी ले लीजिए, जैसे कि डी ए बी, ये हो गया डी ए बी, ठीक है। तो ये वाली साइड यानी कि ए बी और ये वाली ए बी दोनों आपस में कैसी हैं, बराबर हैं, तो इनके अपोजिट एंगल यानी कि एंगल सी और एंगल डी कैसा होगा, बराबर होगा, ठीक है। तो ये इसका मेन कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया। तो रूल नंबर वन आपको समझ में आ गया। रूल नंबर वन समझ में आ गया तो आप क्वेश्चंस करना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस रूल के ऊपर डिपेंडेंट क्वेश्चन करते हैं।